Hello students, this is Surbhi Tiwari and you are watching your favorite educational channel Magnet Brains, जहां पर हम आपको देते हैं 100% फ्री क्वालिटी एजुकेशन। यहाँ पर Magnet Brains पर आपको Hindi medium, English medium, CBSE, state board, कुछ फेमस राइटर की बुक का solution plus competitive exams like NTSC, olympiad सभी की preparation 100% free of cost कराई जाती है। यहाँ पर दो चैप्टर के बाद आपको किसी भी तरीके का पेड सब्सक्रिप्शन लेने की ज़रूरत नहीं है। आपको सिर्फ चैनल सब्सक्राइब करना है और फ्री ऑफ कॉस्ट हर चीज़ आपके लिए अवेलेबल है। क्लियर है? सो हम स्टार्ट करने जा रहे हैं class 6 का Science सब्जेक्ट। Science के अलावा भी आपके बाकी सब्जेक्ट्स हैं जिन्हें आपके ये कुछ धुरंधर टीचर्स पढ़ाते हैं, इनका साथ भी है ज़रूरी। तो Science के अलावा आपको ये सभी वीडियोस भी देखना है, सोशल, इंग्लिश, हिंदी, मैथ्स, क्योंकि अगर इनका साथ होगा तभी तो हम होंगे कामयाब हमारे एग्जाम्स में, राइट। चलिए तो इसी अच्छी सी बात से अब शुरुआत कर देते हैं हम getting to know plants, that is chapter number 7 का NCERT सॉल्यूशन। क्लियर है? तो इस NCERT सॉल्यूशन में सबसे पहले तो हम आपको बताएंगे आपका टेक्स्ट बुक सॉल्यूशन, then हम very short, short, long answers को कुछ डिस्कस करेंगे ताकि हमारे एग्जाम में हमसे कोई भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ना छूटे और हमारी प्रिपरेशन 100% रहे। क्लियर है? तो चलिए स्टार्ट करेंगे सबसे पहले तो टेक्स्ट बुक क्वेश्चंस के सॉल्यूशन से। तो पहला क्वेश्चन जो है उसमें पूछा गया है correct the following statement and rewrite them in your notebook. आपको ये कुछ स्टेटमेंट दिए हुए हैं, आपको हर स्टेटमेंट को पढ़ना है, बताना है कि ये सही है या फिर गलत है, और अगर ये गलत है तो इसका सही स्टेटमेंट क्या होना चाहिए ये हमें बताना है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहला पूछा है stem absorb water and minerals from the soil. Stem जो है वो सॉइल से पानी को और वाटर को एब्जॉर्ब करती है। क्या बोला है? स्टेम एब्जॉर्ब, एब्जॉर्ब मतलब ऊपर की तरफ पीना, ठीक है, एब्जॉर्ब करना, सोखना। तो stem absorb water and minerals from the soil. क्या ये जो स्टेम है वो सॉइल से पानी और मिनरल्स को एब्जॉर्ब कर लेती है? अब जरा फटाफट से अपन एक प्लांट का डायग्राम बना लेते हैं, ठीक है। ये है आपकी मान लीजिए सॉइल के नीचे, ठीक है, और ये यहाँ पर लगा हुआ है आपका प्लांट। क्लियर है? हम्म, ये पोर्शन क्या कहलाता है? स्टेम। क्लियर है? और ये जो नीचे है ये पोर्शन क्या कहलाता है? रूट। सॉइल कहाँ पर है? यहाँ पर है। आप पानी कहाँ डालते हैं पेड़ों में? आप पानी देते हैं सॉइल पर, ठीक है, ताकि क्या हो, सॉइल पानी को अच्छी तरह से सोक करे और रूट तक वो पानी जाए। इसका मतलब क्या, सॉइल से, ठीक है, स्टेम पानी को एब्जॉर्ब कर रहा है या फिर कोई और चीज? तो यहाँ पे पानी को एब्जॉर्ब जो चीज कर रही है वो है आपके रूट्स। कौन एब्जॉर्ब कर रहा है पानी को? रूट्स एब्जॉर्ब कर रही हैं। ये पानी को एब्जॉर्ब करती है और इसे स्टेम तक पहुंचाने का काम करती है। कौन एब्जॉर्ब करती है? रूट पानी को एब्जॉर्ब करता है सॉइल से, और बाकी मिनरल्स जो भी हैं सॉइल से आने वाले वो सभी रूट एब्जॉर्ब करके उसे स्टेम तक पहुंचाती है, और फिर ये स्टेम क्या करता है, इसे लीव्स तक और डिफरेंट ब्रांचेस तक पहुंचाने का काम करता है। लेकिन यहाँ पे क्या लिखा हुआ था? यहाँ लिखा हुआ है stem absorb water and minerals from the soil. क्या स्टेम एब्जॉर्ब करती है? नहीं, रूट एब्जॉर्ब करती है। इसलिए हमारा ये जो पहला क्वेश्चन होगा वो क्या होगा, ये हो जाएगा आपका फॉल्स। ठीक है, और इसका सही स्टेटमेंट क्या होना चाहिए फिर? तो हमें यहाँ पर स्टेम की जगह पर क्या लिखना चाहिए? स्टेम की जगह पर हम लिखेंगे रूट। क्लियर है? तो root absorb water and minerals from the soil, तब जाकर के ये क्या हो जाएगा, तब ये आपका आंसर जो है ये ट्रू होगा। अभी क्या है, ये फॉल्स है। क्लियर है? चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। सो नेक्स्ट है leaves hold the plant upright. क्या ये जो लीव्स हैं वो प्लांट को अपराइट पोजीशन में या सीधे रखती हैं? तो नहीं। लीव्स, अब देखिए लीव्स कहाँ पर होती है, अगेन हम एक काम करते हैं, प्लांट का डायग्राम यहाँ बना ही रहने देते हैं। तो ये हो गया आपका स्टेम और ये आपने यहाँ पर लीव्स बना दी। ठीक है, ये, ये लीव्स बन गई है हमारी प्यारी सी। यहाँ पर भी हम बना लेते हैं भाई, थोड़ी सी आड़ी टेढ़ी है पर चलेगा, हमने सब समझना है। ठीक है, ये बना दिया अपन ने, ये हो गया हमारा स्टेम। ठीक है, और ये नीचे की तरफ हमारी रूट्स। क्लियर है? चलिए, तो अब ये क्या कह रहे हैं, क्या ये जो लीव्स हैं, ठीक है, क्या ये जो लीफ है या जो लीव्स हैं आपकी, ये प्लांट को अपराइट पोजीशन में रखती हैं, सीधा खड़ा रखती हैं? तो मान लीजिए कि कभी गर्मी बहुत ज़्यादा हुई और सारी की सारी पत्तियां झड़ गई, जितनी भी लीव्स थी वो सब हट गई, तो क्या होगा? क्या प्लांट झुक जाता है? नहीं, प्लांट तो फिर भी खड़ा हुआ रहता है। तो प्लांट को अपराइट पोजीशन में कौन कर, खड़े करके रखता है? तो भाई प्लांट को जो अपराइट पोजीशन में खड़ा करने का काम है वो होता है रूट का। किसका होता है? रूट का। क्योंकि रूट क्या करती है, रूट सॉइल में अच्छी तरीके से उसे जकड़ के रखती है और फिर स्टेम की मदद से जो पूरा प्लांट है वो ख-, सीधे पोजीशन में रहता है। और अगर रूट ही प्रॉपर तरीके से सॉइल में नहीं होगी तो आपका प्लांट क्या होगा, प्लांट अपनी प्रॉपर पोजीशन में नहीं रह पाएगा। तो leaves hold the plant upright, तो नहीं, लीव्स जो है वो प्लांट को अपराइट पोजीशन में नहीं रखती हैं, बल्कि कौन रखता है? लीव्स की जगह पर क्या आना चाहिए यहाँ पर? लीव्स की जगह पर यहाँ पर आना चाहिए रूट या फिर स्टेम। रूट एंड स्टेम दोनों ही इसके आंसर हो सकते हैं, तब जाकर के स्टेटमेंट ट्रू होगा। फिर है roots conduct water to the roots, to the leaves. क्या लीव्स तक, ठीक है, ये जो आपकी लीव्स हैं उन तक रूट पानी पहुंचाता है। तो रूट क्या करता है भाई, फिर से देख लो, रूट क्या करेगा? रूट जो है ये सॉइल से जितना भी पानी है उसे एब्जॉर्ब करेगा और उसे किसे दे देता है? उसे दे देता है ये स्टेम को। अब स्टेम क्या करता है, फिर ये जो स्टेम है ये पानी को कहाँ तक पहुंचाने का काम करेगा? ये जो स्टेम है ये पानी को लीव्स तक और बाकी के पोर्शन तक पहुंचाने का काम करता है। तो यहाँ पे स्टेटमेंट गलत है। यहाँ पर क्या दिया हुआ है इन्होंने, यहाँ पे लिखा हुआ है root conduct water to the leaves. तो वाटर लीव्स तक पहुंचाने का काम क्या रूट्स करती हैं? नहीं, यहाँ पर क्या आना चाहिए, तो ये भी हमारा गलत होगा और इसकी जगह पर सही आंसर क्या होना चाहिए, तो इसकी जगह पर जो सही आंसर होना चाहिए वो होना चाहिए स्टेम। तो stem conduct water to the leaves, तब जाकर के ये जो आंसर होता आपका वो ट्रू होता। क्लियर है? The number of sepals and petals in flowers is always equal. क्या नंबर ऑफ सेपल्स एंड ये जो पेटल्स होते हैं वो हमेशा इक्वल होते हैं? तो जी नहीं, सेपल्स और पेटल्स जरूरी नहीं कि इक्वल हो। अब देखिए कि हमारा जो रोज होता है उसमें नंबर ऑफ पेटल्स डिफरेंट हो सकते हैं और सेपल्स कितने होते हैं, चार होते हैं, ठीक है, या पांच होते हैं, लेकिन जो अपनी पेटल्स होंगे वो पांच हो सकते हैं, छह हो सकते हैं। तो ये जरूरी नहीं कि हर बार सेपल एंड पेटल्स जो हैं वो इक्वल हों। तो ये स्टेटमेंट भी फॉल्स है। ट्रू कब होगा? तो इट इज नॉट नेसेसरी, हमें इसमें लिखा रहेगा that it is not necessary that always sepals and petals in a flower is equal. Clear है? So if the sepals of flower are joined together, its petal are also joined together. Again यही पूछा हुआ है कि क्या पेटल्स और सेपल्स अगर ज्वाइंट है, ठीक है, अगर सेपल जो है वो फ्लावर से जुड़ा हुआ है तो क्या उसके पेटल्स भी ज्वाइंट रहते हैं? तो जरूरी नहीं है ये बात भी। If the petals of a plant are joined together then the pistil is joined to the petal. और ये पूछा है कि अगर पेटल्स जो है फ्लावर के वो एक दूसरे से जुड़े हुए हैं तो क्या उसके पिस्टल भी पेटल से जुड़े होते हैं? नहीं, पिस्टल क्या हो सकता है, सेपरेट भी हो सकता है और पेटल से भी कनेक्ट हो सकता है। तो हमने यहाँ पर देख लिया, ठीक है। तो जैसे हमने लिखा था पहले root absorb the water and mineral from the soil, जैसे यहाँ पर क्या लिखा था स्टेम, तो स्टेम की जगह पर अब यहाँ पर क्या आ चुका है, रूट। क्लियर है।
नेक्स्ट पॉइंट में leaf hold the plant upright, तो हमने लिखा था नहीं, root hold the plant upright. अब देख लीजिए वहां पर अपना क्वेश्चन लीव्स की जगह पर हमने क्या लिख दिया है, root. Stem conduct water to the leaves, तो हमने बता दिया नहीं, root conduct water to the leaves. फिर हमने बोला था कि the number of petals and sepals in our flower is always equal, तो हमने इसको स्टेटमेंट को करेक्ट कर दिया, the number of petal and sepal in a flower is usually equal. ठीक है, यूजुअली इक्वल होते हैं लेकिन हर केस में जरूरी नहीं होते। ठीक है, next is if the sepals of flower are joint together its petals are joint together, तो हमने बता दिया if the sepals of flower are joint together its petals are not necessarily joint together. सिर्फ कहाँ चेंज करना है, यहाँ आखिरी लाइन में क्या आ जाएगा, it's not necessary that they are joint together, its its petals are not necessarily joined together, बस लिखना है। इसी तरीके से नीचे क्या लिख देंगे, if the petals of flower are joined together then the pistil is not necessarily, बस ये लाइन इंपॉर्टेंट है। कौन सी लाइन इंपॉर्टेंट है, ये वाली, सिर्फ ये लाइन ऐड कर ली है, नेसेसरली ज्वाइंट टुगेदर दोनों ही केस में आपको लिखना है कि नॉट नेसेसरली ज्वाइंट टुगेदर या फिर not necessarily joint to the petal. इस तरह से आप सारे स्टेटमेंट को करेक्ट कर देंगे। तो ये तो हुआ हमारा क्वेश्चन फर्स्ट, क्लियर है। अब हम आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ। सो, यहाँ पे आपसे क्या कहा है, आपको एक ड्रॉ करना है diagram, draw a leaf, a tap root and a flower. ठीक है, लीफ ड्रॉ करना है, टैप रूट ड्रॉ करना है और फ्लावर ड्रॉ करना है। You have studied for table 7.3 of the text, text book. ठीक है, अब आपने एक टेबल बनाया था, उसके हिसाब से आपको ये ड्रॉ करना है। ये टेबल का सॉल्यूशन मैंने अपने कॉन्सेप्ट वीडियो में बताया हुआ है कि किस तरह से हम डिफरेंट डिफरेंट फ्लावर्स का चीज़ें लिख सकते हैं कि जैस्मिन है या रोज़ है या कोई और फ्लावर है तो उसमें कितने नंबर ऑफ सेपल्स होते हैं, कितने नंबर ऑफ पेटल्स होते हैं, ये सब ज्वाइन होते हैं या नहीं, ये सारी इंफॉर्मेशन हमने उसमें दी हुई है। तो आपको यहाँ पर सिर्फ एक लीफ, टैप रूट और फ्लावर का डायग्राम ड्रॉ करना है। तो देखिए हमने यहाँ पर रोज के लिए ड्रॉ कर दिया। अब देखिए ये सबसे पहले किसकी लीफ है, आपने मान लीजिए ये अपने रोज की लीफ है। अब इसमें किस टाइप का आपको वेनेशन दिख रहा है, वेनेशन मतलब ये जो वेन्स है ये दो तरीके के हो सकते हैं। ठीक है, एक तो रेक्टिकुलेट और एक पैरेलल। तो ये कौन सा वेनेशन है, ये रेक्टिकुलेट वेनेशन है। और जिसका रेक्टिकुलेट वेनेशन होता है उसकी रूट कैसी होती है, टैप रूट होती है। जिसका पैरेलल वेनेशन होता है उसकी रूट कैसी होती है, फाइब्रस रूट होती है। ये सारी चीज़ें हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। ठीक है, तो यहाँ पे आपको क्या बनाना था, लीफ बनाना था। अब आप सोचेंगे ये तो बहुत अच्छी सी लीफ दिख रही है, हम कैसे डिजाइन करेंगे। तो आपको बेसिक सिर्फ एक लीफ का स्ट्रक्चर बनाना है, थोड़ा साफ सुथरा सा, कुछ इस तरह से। ठीक है, ऐसा, ठीक, यहाँ से ऐसा कि आपको हर चीज़ थोड़ी सुटेबल तरीके से दिख पाए। ये बीच का पोर्शन हो जाएगा, ठीक है, और ये सारी उसकी वेन्स हो जाएंगी। क्लियर है।
ये आपने वेन्स डिजाइन कर दी। अब आपको क्या-क्या पॉइंट इंपॉर्टेंटली बताने हैं इसमें, तो हमने पढ़ा था इसमें लामिना के बारे में, हमने पढ़ा था पेटियोल के बारे में, हमने पढ़ा था इसकी वेन्स के बारे में, क्लियर है। और हमें पता है कि इसके बाहर वाले जो पोर्शन है इसे कहा जाता है ब्लेड। तो हम इतनी चीज़ें लिख सकते हैं, जैसे ये ब्लेड, फिर ये नीचे वाला पोर्शन जिससे वो स्टेम से कनेक्टेड होता है उसे हम पेटियोल कहते हैं। नेक्स्ट ये जो बीच वाली लाइन है इसे कहा जाता है मिडरिब, तो हम इसमें मिडरिब मार्क करेंगे। ये होती हैं वेन्स, ठीक है, एंड दैट्स इट। इतना हमारे लिए काफ़ी है एक लीफ के डिज़ाइन में class 6th में। नेक्स्ट इसके बाद आपको टैप रूट बना, बतानी थी। तो टैप रूट क्या होती है, जिसमें एक मेन रूट होती है और उससे छोटी-छोटी सी रूट्स निकलती है। जैसे कि मेन रूट क्या है, ये है, ठीक है, और फिर इसकी जो ब्रांचेस निकली हुई हैं ये छोटी-छोटी सी, ये क्या कहलाएंगी, ये मेन रूट हो गई। और इसकी ये जो छोटी-छोटी सी ब्रांचेस हैं ये क्या कहलाती हैं, ये कहलाती हैं लेटरल रूट। क्लियर है, तो आप इसको लेटरल रूट मार्क कर देंगे। क्या होगा, tap root and lateral root. अब इसके बाद क्या डिजाइन करना है, फ्लावर डिजाइन करना है। तो फ्लावर के क्या-क्या पार्ट्स हमने अभी पढ़े हैं 6th क्लास में। हमने पढ़ा है फ्लावर में सेपल्स होते हैं, पेटल्स होते हैं, स्टैमन होता है एंड पिस्टल होता है, ठीक है। स्टैमन एंड पिस्टल दोनों को हमें ड्रॉ करना है। अब स्टैमन में हमने देखा था उसमें एंथर होता है एंड फिलामेंट होता है। पिस्टल में हमने देखा था उसमें स्टिग्मा होगा, स्टाइल होगा और ओवरी होगी एंड ओव्यूल्स। तो हमें ये सारी चीज़ें एक फ्लावर के अंदर दिखानी होती हैं। क्लियर है, तो हमने देखिए यहाँ पर ड्रॉ कर लिया फ्लावर को, ठीक है। अब इसकी जो कलरफुल चीज़ होती है वो क्या होती है, पेटल्स होती हैं। ये जो नीचे से ग्रीन अलग तरीके से जो निकला हुआ रहता है या ज्वाइंट रहता है इसे हम सेपल कहते हैं। अब सेपल कैसा हो सकता है, ज्वाइंट टुगेदर या सेपरेटेड, तो हम ये सेपरेटेड सेपल बना के बता दिया हमने। नेक्स्ट इज आपको बताना है स्टेमन के बारे में एंड किसके बारे में, पिस्टल के बारे में। तो स्टेमन क्या होता है, बीच वाला पोर्शन जो सबसे अंदर होता है वो होता है हमारा पिस्टल, और आजू बाजू ये जो छोटे छोटे से ऐसे लंबे लंबे निकले हुए रहते हैं पतले पतले, ये रहता है स्टेमन, ठीक है। तो स्टेमन में ऊपर का पोर्शन क्या कहलाता है, एंथर, और ये जो लाइन जैसा होता है जैसे एक बल्ब के अंदर होता है ना, आपने बल्ब देखा होगा, ठीक है, तो बल्ब में ऐसा ये बीच वाला पोर्शन क्या होता है, फिलामेंट। तो ऐसे ही ये पतला सा होता है इसलिए इसको भी फिलामेंट अपन कह सकते हैं। तो ये वाला पोर्शन आपको मार्क करना है फिलामेंट, ठीक है। एंड इसके अलावा स्टिग्मा एंड देन स्टाइल, और ये बीच में नीचे होगी ओवरी और उसके अंदर होते हैं छोटे-छोटे से ओव्यूल। क्लियर है, तो ये सभी हमें इस फ्लावर में इंडिकेट करना है। क्लियर हो गया। तो इसका इस तरीके से हमने यहाँ पे खत्म किया क्वेश्चन नंबर 2, और अब फटाफट से हम चल देते हैं क्वेश्चन नंबर 3 की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर 3 में आपसे क्या पूछा है, so can you find a plant in your house. ठीक है, आपको अपने घर में एक ऐसा, आ, प्लांट आइडेंटिफाई करना है और in your neighbourhood which has a long but a weak stem.
अपने घर में या फिर नेबर के आसपास कुछ ऐसा एक प्लांट होगा जिसका कि बहुत लंबा सा स्टैम होता है लेकिन वीक होता है। अब वीक होने का क्या मतलब है कि वो खुद की मदद से अपराइट पोजीशन में नहीं हो पाता। अपराइट मतलब सीधा खड़ा नहीं हो सकता, उसे किसी ना किसी का सहारा चाहिए होता है। तो ये ऐसा कौन सा प्लांट है जो कि हमारे घर में या हमारे नेबर के घर में मिल जाता है हमें generally. So write its name, in which category would you classify it. तो कौन सा प्लांट है जो आपने देखा होगा? तो भाई जो कि अपने आ, खुद के दम पे नहीं खड़ा हो सकता, मतलब खुद खुद अपराइट पोजीशन में नहीं हो सकता, तो वो तो या तो क्रीपर होगा या क्लाइंबर होगा। अब भाई क्लाइंबर्स या क्रीपर्स जो है हमने बहुत सारे देखे हैं, कई क्या बहुत सुंदर सुंदर फ्लावर वाले क्लाइंबर्स हमें देखने को मिलते हैं, है ना। अमरबेल भी एक क्लाइंबर है और इसके अलावा हमने बहुत प्यारे प्यारे से फ्लावर वाले पिंक ऑरेंज फ्लावर्स के बहुत सारे से फ्लावर देखे हुए हैं जो क्लाइंबर हैं। लेकिन ये कॉमन नहीं होता क्योंकि बहुत कम लोग अपने घरों में इसको मैनेज कर पाते हैं। तो फिर ऐसी कौन सी कॉमन चीज़ है जो कि इजीली भी लग जाती है, बहुत लंबा इसका स्टैम भी होता है, तो वो कौन सा है? मनी प्लांट। कौन सा होता है? Money plant. मनी प्लांट कितना इजी प्लांट है कि आप उसे अपने सॉइल के साथ भी लगा सकते हैं और पानी में भी लगा सकते हैं। क्लियर है? तो मनी प्लांट इसका आंसर होगा। और वो किस कैटेगरी में आता है? तो भाई मनी प्लांट जो है वो ऊपर जितना हम उसे सपोर्ट देते जाते हैं, जितना आप उसको वॉल पर ऊपर की तरफ जाते भेजते जाओगे वो सपोर्ट के साथ में फैलता जाता है। तो इसका मतलब वो कौन सी कैटेगरी के अंदर आएगा? तो वो आएगा क्लाइंबर के अंदर। तो यहाँ पर आंसर होगा money plant in our house and it is a climber. तो yes, we find money plant in our house and it is a climber. और ये क्या होता है? ये होता है क्लाइंबर। क्लियर है? चलिए, so what is the function of stem in a plant? अब किसी भी प्लांट में स्टेम का क्या फंक्शन होता है? तो जरा हम फिर से एक बार दोबारा से एक सुंदर सा प्लांट क्यों ना ड्रॉ कर लें। तो मान लीजिए कि हमारा स्टेम है, ठीक है, और ये बीच में हमने ड्रॉ कर दी इस तरह से हमारी सॉइल, ठीक है, जिसमें नीचे की तरफ ये हमारी रूट्स हैं, ठीक है। अब हम फाइब्रस रूट बना देते हैं, क्लियर है, ठीक है। तो ये हो गया रूट, ठीक है, ये हो गया आपका स्टेम। अब भाई ऐसा तो प्लांट होता नहीं है, अगर प्लांट है तो इसमें क्या होना चाहिए, इस तरह से ब्रांचेस होना चाहिए, छोटी छोटी सी, कहीं बड़ी कहीं ऐसी, ठीक है। तो ये ब्रांच निकल गई। अब ब्रांचेस होने के बाद क्या होना चाहिए, सभी में लीव्स होना चाहिए, तो ये हमने लीव्स लगा दी। क्लियर है? तो भाई बहुत खूबसूरत सा तो भाई हमने प्लांट नहीं ड्रॉ किया है, लेकिन फिर भी शायद आप लोगों को पसंद आए। और हमें तो भाई कॉन्सेप्ट अभी समझना है, ड्राइंग से क्या करना है, ठीक है। चलिए, अब आप सोचेंगे इतने छोटे से आंसर के लिए मैम ने ये सब क्यों ड्रॉ किया है? इसीलिए ड्रॉ किया है ताकि आप लोगों को ना ये जो आंसर्स हैं ये लंबे टाइम तक याद रखें। तो हमने यहाँ पर क्या क्या डिजाइन कर लिया है, हमने एक प्लांट की बेसिक चीजें डिजाइन कर ली है, लीफ, स्टेम, रूट, क्लियर है। और ये क्या है आपकी ब्लैक सॉइल, क्लियर है। अब हम क्या करते हैं, पानी देते हैं, ठीक है, ये क्या है, वाटर। अब पानी को कौन एब्जॉर्ब करता है, ये रूट्स। रूट्स क्या करती हैं, पानी को और मिनरल्स को एब्जॉर्ब करती हैं। और ये वाटर कहाँ जाता है, स्टेम की तरफ जाता है, ठीक है। ये वाटर कहाँ जा रहा है, स्टेम की तरफ, क्लियर है। अब भाई यहाँ पे है हमारा प्यारा सा सूरज, हमारा सन, ठीक है। अब ये जो सन है ये क्या करेगा, ये जो आपका सन है ये भाई अपनी एनर्जी देगा, ठीक है। कौन सी एनर्जी, लाइट एनर्जी, ठीक है। अब इस लाइट एनर्जी की हेल्प से ये जो आपकी लीव्स हैं ये क्या करती हैं, ये इस लाइट एनर्जी को लेती हैं, ठीक है। किस किस के प्रेजेंस में, तो भैया इनको चाहिए पानी, पहली चीज तो। अब पानी कहाँ से मिलेगा, रूट के पास है वो तो। तो ये स्टेम क्या करती है, बोलती है घबराओ मत, मैं पानी भेज रही हूँ। तो ये स्टेम जो है इस पानी को इन लीव्स तक पहुंचाने का काम करती है। कहाँ तक पहुंचाने का काम करती है, इन लीव्स तक पहुंचाने का काम करती है। तो स्टेम क्या कर रहा है, सबसे पहले तो स्टेम जो है ये आपके वाटर को, ठीक है, कहाँ से कहाँ पहुंचाता है, वाटर को ये रूट से कहाँ तक पहुंचाता है, लीफ तक पहुंचाने का काम करता है, ठीक है। अब लीफ को मिल गया पानी, पानी मिलने के बाद सनलाइट मिल गया। क्या क्या मिल गया लीव्स को, लीफ को मिल गया भैया पानी मिल गया और मिल गई सनलाइट, ठीक है। सनलाइट के साथ उसका खुद का जो ग्रीन कलर है क्लोरोफिल, ठीक है, प्लस ग्रीन पिगमेंट, ठीक है, एंड प्लस ऑक्सीजन तो एटमॉस्फेयर में है ही, तो इन सबसे, ठीक है, सॉरी कार्बन डाइऑक्साइड तो एटमॉस्फेयर में है ही, ठीक है, तो इन सब की हेल्प से उसने क्या बनाया, अपना फूड बनाया और हमें दे दिया ऑक्सीजन, ठीक है। अब ये फूड जो कि किसने प्रिपेयर कर लिया है, ये आपके लीव्स ने प्रिपेयर कर लिया है। अब उसे स्टेम तक पहुंचना है, रूट तक या बाकी हिस्से तक पहुंचना है। तो यही स्टेम क्या करता है कि अब मत घबराओ, मैं क्या करूंगा, आपके खाने को बाकी के पोर्शन तक पहुंचा दूंगा। तो ये क्या करता है, इस फूड को, एनर्जी को प्लांट के बाकी पोर्शन तक पहुंचाता है। इसका मतलब स्टेम ने दूसरा काम क्या किया, तो ये जो स्टेम है उसने दूसरा काम ये किया कि ये लीफ से क्या लेता है, फूड लेता है और उसे बाकी के ब्रांचेस तक या फिर रूट्स तक पहुंचाने का काम करता है। आई बात समझ में? तो ये पूरी कहानी इसलिए कही गई थी ताकि आपको समझ में आ पाए कि ये जो आपकी लीव्स है ना, बेसिकली ये टू वे ट्रैफिक का काम करती है, मतलब कि ऊपर से नीचे भी आएंगी और नीचे से ऊपर भी जाती है। ये देखिए टू वे ट्रैफिक इस तरह से ये इंडिकेट करती हैं, मतलब कि ये खाने को लीव से लेकर के स्टेम तक, उसके दूसरे ब्रांचेस तक, मतलब स्टेम जो है वो खुद वो दूसरे दूसरे ब्रांचेस तक और रूट तक खाने को पहुंचाएगी और रूट से पानी को लेकर के लीव्स तक पहुंचाने का काम करती है। समझ में आया? तो स्टेम बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल रखती है किसी भी प्लांट के अंदर। ठीक है, तो भाई इसका आंसर अपन किस तरह से लिखेंगे तो जरा देख लेते हैं फटाफट से। ठीक है, तो इसका आंसर हम देंगे, A stem performs following function. The stem and its branches hold leaves to get maximum sunlight. क्या करती है ये? ये स्टेम और इसकी ब्रांचेस लीफ को होल्ड करके रखती है ताकि मैक्सिमम सनलाइट जो है, सनलाइट जो है वो इन लीव्स तक पहुंच पाए। It transport water from roots to the different part of the plant. ये क्या करने का काम करती है? ये रूट से पानी को स्टेम तक, सॉरी स्टेम को रूट से लेकर के, पानी को रूट से लेकर के डिफरेंट ब्रांचेस और लीव्स तक पहुंचाने का काम करती है। Next is it transport food from the leaves to the different part of the plant. और ये क्या करेगी, जो भी लीफ आपका फूड प्रिपेयर करती है उस फूड को लेकर के स्टेम तक, उसकी डिफरेंट ब्रांचेस तक, रूट तक, सभी दूसरे पार्ट तक पहुंचाने का काम करेगी। और it bear leaves, flower and fruit. अब ये जो आपका स्टेम है ये क्या क्या बियर करता है, किस किस चीज को होल्ड करके रखता है। तो यहाँ देखिए लीव्स और ब्रांचेस तो मैंने बनाई ही हुई है, साथ में अगर इसमें फ्लावर अगर और लगा दे तो यह पहली चीज तो बहुत ज़्यादा खूबसूरत सा लगने लग जाएगा। तो मान लीजिए कि यहाँ पर एक फ्लावर भी लगा हुआ है, तो ये फ्लावर्स को, ठीक है, और साथ ही साथ ये उसमें लगने वाले जितने भी आपके फ्रूट्स होते हैं, ठीक है, उन फ्रूट को भी बियर करती है। ठीक है, समझ में आई बात, है ना। सो मान लीजिए फ्रूट्स हैं, फ्लावर है, तो मतलब इतनी सारी चीज़ों को बियर करने का काम जो है वो कौन करता है, सिर्फ स्टेम करती है। तो स्टेम के लिए ये जो आंसर हमने यहाँ पर दिया हुआ है इसे बहुत अच्छी तरीके से आपको याद रखना है और अच्छी तरीके से समझने के लिए आप क्या कर सकते हो, कुछ इस तरह से डायग्राम को भी प्रिपेयर कर सकते हैं। क्लियर है? चलिए, तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर, जिससे हमें स्टेम का परफॉर्मेंस और ज़्यादा क्लियर हो गया। अब हम आगे चलेंगे और देखेंगे कि नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा हुआ है। So which of the following leaves have reticulate venation. अब ये रेटिकुलेट वेनेशन का क्या मतलब होता है, एक बार मैं आपको दोबारा से समझा देती हूँ। अब लीफ में आपने कुछ इस तरह के का स्ट्रक्चर देखा होगा। मान लीजिए कि लीफ है, किसी भी शेप और डिजाइन की लीफ हो सकती है, है ना, जरूरी नहीं ऐसी हो, है ना। अब कुछ लीफ ऐसी होती हैं कि जिनमें ये वेन्स, मतलब जो लाइंस होती है ना छोटी छोटी सी, वो कुछ इस तरह से होती हैं, ऐसी, पैरेलल एक दूसरे के। तो ये क्या कहलाता है? ये कहलाता है parallel, parallel what? Venation, venation, ठीक है। एंड कुछ में कुछ इस तरह से होता है, ऐसा, एंड कुछ ऐसा, यहाँ से ऐसा, फिर ऐसा, कुछ कुछ मतलब ऐसा थोड़ा सा नेट टाइप का स्ट्रक्चर होता है। तो इसी को हम क्या कहते हैं? इसे हम कहते हैं रेक्टिकुलेट वेनेशन। क्लियर है क्या होता है ये? रेक्टिकुलेट वेनेशन होता है। तो आपसे पूछ रहे हैं कि इनमें से कौन-कौन से ऐसे प्लांट्स हैं जिसमें कि रेक्टिकुलेट वेनेशन होता है। Wheat, tulsi, maize, grass, coriander, China rose, इनमें कौन से ऐसे प्लांट्स हैं? तो भाई बहुत सारे हो सकते हैं, तो जिनमें कि आपके तुलसी और आपका जो चाइना रोज है बेसिकली इसमें रेक्टिकुलेट वेनेशन होता है, ठीक है। बाकी में आपका जो वीट है, मेज है, इन सभी में कैसा वेनेशन होता है? इन सभी में पैरेलल वेनेशन होता है, ठीक है। So tulsi and China rose has reticulate venation. Clear है? चलो अब आगे की तरफ चलेंगे और नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। If a plant has the fibrous root, अब ये फाइब्रस रूट क्या होती है देख लेते हैं। तो ऐसा प्लांट जिसमें कि रूट जो है वो बराबर इस तरह से निकली हुई रहती है, है ना। तो what type of venation are its leaves likely to have? तो किस तरीके का वेनेशन इनके रूट्स लीव्स का होता है। वेनेशन अभी मैंने आपको समझाया, मतलब कि उनके जो लीव्स है उसमें किस तरीके का वेन्स का डिजाइन होगा, क्या पैरेलल होता है या फिर रेक्टिकुलेट होता है। तो उसमें क्या होता है, पैरेलल वेनेशन में, मतलब कि आपके जितने भी पैरेलल वेनेशन वाले प्लांट है, जैसे कि आपका ग्रासेस हैं, या फिर हमने कभी ग्रास को उखाड़ के देखा है, निकाल के देखा है, उसकी जो पत्तियां होती है उसमें इस तरीके के आपको वेन्स मिलेंगी। जरूरी नहीं इतनी सारी हो, एक दो आपको ऐसे दिख जाएंगी, तो मतलब वो पैरेलल वेनेशन है। और उसकी रूट्स कैसी होती है, इस तरह से फाइब्रस होती है। उसी तरीके से वीट, वीट जो प्लांट होता है उसमें भी कैसा वेनेशन होता है, उसमें भी पैरेलल वेनेशन होता है, क्योंकि उनकी जो रूट्स है वो कैसी होती हैं, फाइब्रस रूट होती हैं। तो पैरेलल वेनेशन अगर होगा तो वो, अ, पैरेलल वेनेशन किस में होता है, फाइब्रस रूट में। क्लियर है? चलिए तो अब आगे चलेंगे और नेक्स्ट क्वेश्चन में, if a plant has leaves with the reticulate venation. अब रेक्टिकुलेट वेनेशन के लिए पूछा है कि अगर कोई लीफ है जिसमें कि रेक्टिकुलेट वेनेशन है, कुछ इस तरीके का वेनेशन है, तो ये जो लीव्स हैं वो क्या कहलाती हैं, इनका इन, ये पहले तो ये जो लीव्स हैं वो रेक्टिकुलेट वेनेशन लीव्स कहलाएंगी। एंड उसके बाद उनकी रूट कैसी होती है, तो ऐसी सारे प्लांट्स जिनमें रेक्टिकुलेट वेनेशन होता है उनमें जो रूट होती है वो होती है टैप रूट, ठीक है। टैप रूट क्या होती है, एक मेन रूट होती है और फिर उस रूट में से सब रूट्स निकलती हैं, ठीक है, जिसे अपन लेटरल रूट कहते हैं। ये क्या होती है आपकी टेप, टैप रूट, ठीक है, और ये क्या होती है आपकी छोटी छोटी सी, ये होती हैं लेटरल रूट। क्लियर है? तो लेटरल रूट एंड एक सेकेंड एंड टैप रूट। तो भाई टैप रूट होना चाहिए इसका आंसर, तो हमारे पास टैप रूट है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। सो नेक्स्ट क्वेश्चन ध्यान से पढ़ेंगे अपन बहुत अच्छे से भाई, यही ध्यान लगाइए, इधर उधर बिल्कुल ध्यान नहीं लगाना है वीडियो को देखते देखते। सो क्वेश्चन नंबर 8 में आपसे क्या बोला है कि is it possible for you to recognise the leaves without seeing them and how? क्या ऐसा पॉसिबल हो सकता है कि हम लीव्स को बिना देखे पहचान पाए कि ये किसकी है? सो, हर केस में ये पॉसिबल नहीं है, है ना। बहुत सारे तरीके की लीव्स हैं नेचर में, तो हम सबको छू करके बिना देखे समझ नहीं सकते कि कौन सी है, बट फिर भी उनको स्मेल करके, ठीक है, और उनका छू करके थोड़ा बहुत स्ट्रक्चर हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं, लेकिन एग्जैक्ट हम हर तरीके के लीव्स को आ, को नहीं बता पाएंगे बिना देखे, ठीक है। सो स्मेल करके और छू करके थोड़ा बहुत अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ये किस प्लांट की लीफ है। जैसे अगर अपने को तुलसी की स्मेल ऑलरेडी पता है तो हम बता सकते हैं कि ये तुलसी प्लांट की है, कोरिएंडर का हम बता सकते हैं, मिंट का हम बता सकते हैं, क्योंकि हम इनको डेली यूज़ करते हैं। लेकिन बहुत सारी लीव्स ऐसी हैं जिनका यूज़ हम लोग डेली नहीं करते। अगर किसी ने हमारे आंखों पर पट्टी बांध दी और हमसे कहा कि ये लीफ को बताओ ज़रा कौन सी है, तो आप बता पाएंगे क्या? नहीं बता पाएंगे, क्योंकि हम उनके बारे में जानते नहीं हैं, ठीक है। सो इसका आंसर हम क्या दे सकते हैं? So we can not exactly recognise, ठीक है, हम क्या लिखेंगे? We can not exactly recognise, ये लाइन लिखना बहुत जरूरी है। So we can not exactly recognise the leaves without seeing them, उन्हें बिना देखे हम एग्जैक्ट उनको नहीं बता सकते कि वो क्या है। We may be able to have some idea by touching and smelling them, हम उनको उनसे कुछ आइडिया निकाल सकते हैं, उनको टच करके उनकी स्मेल लेकर के ये बता सकते हैं कि ये कौन सी हो सकती है। तो इसमें आपको ये लाइन ज़रूरी लिखना है कि we can not recognise the leaf exactly. Clear है? So we can not recognize the leaf without, uh, uh, recognize the leaves without seeing them. Uh, we may be able to have some idea by touching and smelling them. Clear रहे, याद रहेगा ये आंसर और क्लियर हुआ कि नहीं? चलिए, सो अब आ जाते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि आपके टेक्स्ट बुक क्वेश्चन का नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 9। अब इस क्वेश्चन में क्या पूछा है कि write the names of the parts of the flower in sequence from outside to inside. ठीक है, अब आउटसाइड टू इनसाइड, अब सबसे पहले हम इस क्वेश्चन के अलावा एक बात सोचिए कि जब एक फ्लावर बनता है तो सबसे पहले उसका क्या होता है, छोटा सा बड होता है। बड मतलब कली होती है, क्लियर है। अब उसमें आपको क्या दिखता है, जब आप मान लीजिए कि आपने बड नॉर्मली देखा होगा रोज का, ठीक है, रोज बड्स तो बहुत देखे होंगे, तो वो बाहर की तरफ से कैसा दिखता है, ग्रीन। तो वो ग्रीन कलर क्या होता है, सेपल, ठीक है। तो मतलब सबसे बाहर का पोर्शन, सबसे आउटर पोर्शन कौन सा है, सेपल। तो सबसे पहले क्या लिखोगे आप, सेपल, क्लियर है। नेक्स्ट इज, उसके बाद जैसे ही वो खुलना चालू होता है, फ्लावर में कन्वर्ट होना चालू करता है, तो आपको क्या दिखती है फिर, पेटल्स। पेटल्स दिखने के बाद थोड़ा थोड़ा सा बीच में आपको लाइट लाइट से येलो येलो से पोर्शन दिखते हैं, मतलब कुछ इस तरीके के से, ठीक है, ऐसा रहता है और ऊपर ऐसा येलो रहता है, छोटे छोटे येलो कलर। अब येलो कलर अभी आपको इसमें दिखेगा नहीं, इसलिए मैं इसको रेड मिक्स करके बना रही हूँ, ठीक है। तो ये दिख रहा होगा, ठीक है। तो ये क्या कहलाते हैं, तो ये कहलाता है स्टेमन। क्या होता है ये, स्टेमन। और स्टेमन के बाद सबसे अंदर जो अगर पोर्शन है फ्लावर में, क्योंकि हर फ्लावर में हो जरूरी नहीं, तो वो होता है पिस्टल, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका पिस्टल, क्लियर हो गया। तो ये होते हैं हमारे पार्ट्स, और एक बार चेक कर लेते हैं। तो भाई सेपल एंड देन हो जाएगा petal, stamen and pistil, clear है। चलिए, तो इसके साथ हमारा ये क्वेश्चन कंप्लीट है। आई होप आपको समझ में आया होगा, ठीक है। समझ में आया है ना, क्योंकि फ्लावर के डिज़ाइन हम फिर से एक बार आपको समझा देते हैं। देखिए कि अगर अपन ध्यान से अगर फ्लावर की डिज़ाइन बनाएं तो सबसे पहला होता है नीचे का ये पोर्शन, ठीक है, कुछ इस तरह से, है ना। और फिर बीच में ये होती है हमारी फ्लावर की पेटल्स, क्लियर है। एंड ये मैंने फ्लावर को मान लीजिए बीच में से कट किया हुआ है, है ना। और फिर क्या होता है, ये ऐसे लंबी लंबी सी आपको छोटे छोटे से एकदम एकदम थिन थिन से वायर टाइप स्ट्रक्चर दिखते हैं, जिसको हम क्या कहते हैं, स्टेमन कहते हैं। और बीच में हमारा ये जो होता है, ये होता है बीच वाला पोर्शन, ठीक है, जिसको मैं थोड़ा सा मिक्स कर देती हूँ अलग अलग कलर से। तो ये जो पोर्शन होता है, ये पोर्शन होता है हमारा कौन सा पोर्शन, ये पोर्शन होता है हमारा पिस्टल। क्लियर है। चलिए, तो यहाँ से इस क्वेश्चन को खत्म करने के बाद हम पहुंच जाएंगे हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा हुआ है question number 10। So which of the following plants have you seen, इनमें से कौन से प्लांट आपने देखे हैं। Of those that you have seen which one have flower, और किस में फ्लावर होता है ये आपको बताना है। ग्रास, क्या ग्रास में फ्लावर होते हैं? तो आपने देखा होगा कि कई बार हम गार्डन में खेलते हैं तो हमें बहुत इतने छोटे-छोटे से एकदम लाइट, एकदम छोटे-छोटे से कंकर के बराबर से आपको फ्लावर दिखते होंगे, चींटी के बराबर फ्लावर दिखते होंगे। तो वो फ्लावर किसके होते हैं? ग्रासेस के।
तो मतलब ग्रास में भी फ्लावर होते हैं। मेज, क्या मेज में फ्लावर होता है? तो जी हाँ होता है। वीट, वीट में फ्लावर होता है, वीट में भी फ्लावर होता है। Chilli, chilli has flower too. Tomato, तो टोमेटो का भी फ्लावर होता है, येलो कलर का फ्लावर होता है इसका, टोमेटो का हमने देखा है। तुलसी, क्या तुलसी में फ्लावर होता है? अब आप सोचते होंगे यार तुलसी में कैसे फ्लावर होता है, तो आप तुलसी को देखिएगा कुछ इस तरीके का आपको शेप दिखेगा उसका, ठीक है, और उसमें ऐसे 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 लाइट लाइट से एकदम डार्क पर्पल होते हैं वो, ठीक है, छोटे छोटे से डार्क पर्पल ऐसे फ्लावर बने हुए होते हैं। तो तुलसी में भी होता है, पीपल में भी होता है, शीशम, बनियन, मैंगो, अ, जामुन, गुआवा, पोमेग्रेनेट, इन सब में भी होता है, पपाया में भी होता है, बनाना में भी होता है, lemon, sugar cane, potato, groundnut. Clear है? तो भाई हमारे इन सभी में ही फ्लावर होते हैं क्योंकि हमने इन सबको देखा है। जैसे ग्रास में होता है, ठीक है, आपने कभी देखा है? तो जी हाँ देखा है। मेज में वीट, चिली, टोमेटो, तुलसी, ठीक, तो इन सभी में ही क्या होते हैं, हमारे फ्लावर्स होते हैं। क्लियर है? चलिए अब इसके बाद है name the part of the plant which produces its food, name the process. वो पार्ट आपको बताना है जो कि फूड बनाता है। तो हमने कई बार देखा है कि हमारी ये जो प्यारी सी लीफ है ना, ये जो लीफ, ये लीफ क्या करती हैं, तो यही जो लीव्स हैं ये हमारे लिए खाना प्रिपेयर करती हैं, क्योंकि इनमें क्या होता है, इनके अंदर होता है क्लोरोफिल, मतलब ग्रीन पिगमेंट, ठीक है। तो ये ग्रीन पिगमेंट के ऊपर अगर हमने सनलाइट दे दी, ठीक है, सनलाइट की प्रेजेंस में ये सन की एनर्जी से प्लस वाटर से प्लस कार्बन डाइऑक्साइड के साथ मिलकर के अपना फूड बनाती है। और इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, हम इसे कहते हैं फोटोसिंथेसिस की process. So leaves produce food for the plant. Leaves जो है वो प्लांट के लिए फूड बनाती है। कौन बनाती है? लीव्स बनाती है। क्लियर है? And this process is called the photosynthesis process. इस प्रोसेस को हम फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस कहते हैं। अब फोटो मतलब क्या होता है? फोटो मतलब होता है something related to light energy, sun's light energy, sun की लाइट एनर्जी से रिलेटेड, ठीक है। तो फोटो को सिंथेसिस करके, फोटो मतलब कि सनलाइट को सिंथेसाइज करके उसके ऊपर कुछ काम करके कुछ चीज बनाई गई हो, तो वो क्या होगी? फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस। तो यही प्रोसेस क्या होती है जिसमें कि आपकी लीव्स जो हैं वो प्लांट के लिए फूड को प्रिपेयर करती हैं। क्लियर हो गया? चलो तो यहाँ पे हम इस क्वेश्चन को खत्म करेंगे, आगे बढ़ते हैं। That is question number 12. So in which part of a flower you are likely to find ovary? अब किस पार्ट में ओवरी होती है? तो भाई हमें पता है कि ओवरी मतलब फीमेल related part. Clear है? तो ये किसमें होता है फ्लावर के? तो फ्लावर में भैया एक होता है आपका पिस्टल और एक होता है स्टेमन। तो पिस्टल जो है, ठीक है, ये जो पिस्टल है ये क्या होता है, ये आपका प्लांट का, फ्लावर का आ, कौन सा पार्ट है, फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है। और इसमें सबसे ऊपर का पोर्शन होता है स्टिग्मा। क्या होता है? स्टिग्मा। बीच वाला जो पोर्शन है वो होता है स्टाइल, ठीक है, और नीचे यहाँ पे होते हैं क्या, ओवरी, ठीक है, और इस ओवरी में ये होते हैं ओव्यूल। क्या होते हैं? ओव्यूल। तो भाई किस पार्ट में आपके प्लांट में ओवरी होती है? तो भाई फ्लावर का जो पार्ट है जो कि होता है पिस्टल, जो हर फ्लावर में हो ये पॉसिबल नहीं है, किसी किसी फ्लावर में होता है, किसी किसी फ्लावर में नहीं भी होता है। तो इस पिस्टल के अंदर ओवरी होती है और जिसमें होते हैं ओव्यूल्स। क्लियर है? So we find ovary in pistil, it is the lower most part of the pistil. ये पिस्टल का सबसे लोअर मोस्ट, सबसे नीचे का, लोअर मोस्ट का क्या मतलब होता है, सबसे नीचे का पोर्शन होता है। ये देखिए, क्लियर है? चलिए तो यहां से हम इस कहानी को क्लियर करके आगे पहुंचेंगे। So next question is question number 13. Now name two flower each with joint and separate sepals. अब जॉइंट सेपल्स के बारे में आपको बताना है और सेपरेट सेपल्स के बारे में। अब जॉइंट सेपल का क्या मतलब होता है, मतलब कि कुछ ऐसे शेप का सेपल, ठीक है, मतलब कि जुड़ा हुआ हो और ऊपर से खुला हुआ हो। और सेपरेट सेपल कैसा होता है, अलग अलग आपको ऐसा दिखेगा, ठीक है, ऐसा। तो ये सेपरेट सेपल होता है, ग्रीन कलर का जो नीचे फ्लावर के नहीं होता, आपने देखा होगा कई बार, ठीक है, ये ग्रीन कलर्ड होता है, ये अभी यहाँ पर ऐसे ही डिजाइन किया हुआ है। तो ये किस किस फ्लावर में आपने देखा है? तो आपने धतूरा प्लांट देखा है, धतूरे का फ्लावर, तो धतूरा फ्लावर में कैसे होते हैं, जॉइंट सेपल्स होते हैं, ठीक है। बाकी अगर अपन मस्टर्ड की बात करें, लोटस की बात करें, रोज की बात करें, इन सभी में क्या होते हैं, सेपरेट सेपल्स होते हैं। तो हमें दो दो नाम बताने थे। तो flowers with the joint sepals are dhatura and lauki, ठीक है। लौकी का जो फ्लावर होता है ना, देखा होगा येलो कलर का ऐसा खिला हुआ सा, उसके पीछे जो सेपल लगा हुआ है वो कुछ इसी तरीके का होता है, ठीक है। और जो सेपरेट सेपल्स होते हैं वो गुड़हल, गुड़हल मतलब कि अपना चाइना रोज भी आप लिख सकते हो इसे, ठीक है, या फिर चाइना रोज, ठीक है, हिबिस्कस भी कह सकते हैं। तो ये चाइना रोज है एंड मस्टर्ड, ठीक है, and mustard is the flower which has separate sepals. तो सेपरेट सेपल्स में रोज भी है, बहुत सारे फ्लावर्स हैं। क्लियर हुआ? चलिए यहाँ से हम खत्म करते हैं हमारे Textbook Questions को। और अब Next Video जो होगा उसमें हम आपको बताएंगे कुछ very short answer type questions, क्योंकि Textbook Questions ही हमारे लिए सिर्फ काफी नहीं होते हैं। तो इस चैप्टर के very short answer type questions को अब मैं अपने Next Video में कवर करूंगी। इस चैप्टर के बाकी के सारे टॉपिक्स जो कि इंपॉर्टेंट है मैं ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुकी हूँ। अगर आपको देखना चाहते हैं तो आप देख सकते हैं Magnet Brains डॉट कॉम पर जाकर के।
आपको क्या करना है, Magnet Brains पर जाना है और सीबीएसई इंग्लिश मीडियम को जैसे ही आप चूज करेंगे तो नीचे अपनी class that is class 6 को सिलेक्ट कर लीजिए। class 6 को जैसे ही सिलेक्ट करते हैं तो आपको इस तरह से एक स्क्रीन दिख जाएगी जहां पर आपको फोल्डर्स दिख जाएंगे सभी सब्जेक्ट्स के। आपको सिलेक्ट करना है Science बाय सुरभि तिवारी और इस पर वॉच नाउ करेंगे। जैसे ही वॉच नाउ पर क्लिक करेंगे तो आपको कुछ इस तरह से नीचे चैप्टर्स की लिस्ट, उनके टॉपिक, सब कुछ दिख जाएगा। आपको जो भी पढ़ना है उस पर क्लिक करें। क्लिक करते साथ ही video ओपन हो जाएगा और video को भाई शुरुआत से लास्ट तक जरूर देखिएगा, तभी आपको टॉपिक समझ में आएगा। अब अगर कुछ video बच्चे ऐसे हैं जो कि हिंदी मीडियम से हैं, अभी मेरा video देख रहे हैं और आप चाहते हैं कि सब्जेक्ट्स को हमें हिंदी में पढ़ना है, तो अब Magnet Brains लेकर के आया है Magnet Brains हिंदी, जहां पर आपको 6th क्लास से 12th क्लास तक सभी सब्जेक्ट्स की हिंदी क्लासेस मिल जाएंगी। और ये भी अगेन 100% फ्री ऑफ कॉस्ट है। आपको करना क्या है, सिर्फ इस चैनल को सब्सक्राइब करना है ताकि सारी अपडेट आप तक पहुंच जाए। और जो हमारे बच्चे अभी तक video को फॉलो करते आ रहे हैं, भाई अगर आपको चैनल पसंद आ रहा है तो इसे ज़रूर लाइक करिए, शेयर करिए अपनी सेम क्लास के स्टूडेंट्स के साथ और उनके साथ जो कि आपसे थोड़ी बड़ी या छोटी क्लास में है, क्योंकि हम दे रहे हैं 100% free classes from kindergarten to class 12। Subscribe ज़रूर करिए चैनल को, क्योंकि रिसेंट अपडेट आप तक जल्दी तभी पहुंचती है जब आप चैनल सब्सक्राइब करते हैं। अब हम मिलेंगे हमारे नेक्स्ट video में। Till then stay happy, stay happy, stay healthy. Thank you so much.